तीन बातें जो हमें अपनी girlfriend se नहीं करनी चाहिए, वरना वो छोड़कर जा सकती है, मतलब कि breakup होने का चांस ज़्यादा है। देखो, बातें तो बहुत सारी है जो नहीं करनी चाहिए, लेकिन उस सब कुछ मैं कवर करूँगा तो ये वीडियो लंबी हो जाएगी, तो मैं उन बातों को भी कवर करने के लिए और भी वीडियोस बनाऊँगा, लेकिन अभी इस वीडियो में तीन बातें हैं, जान लो। पहला पॉइंट पहला पॉइंट ये कि अपनी girlfriend का पास्ट कभी भी जानने की कोशिश मत करना, ठीक है। मतलब पास्ट में भी क्या, अब ये नहीं कि तुम्हारा जन्म कब हुआ या तुम्हारी दादी जो डेथ की थी कैसे हुई, ये सब पूछने के लिए मना नहीं कर रहा हूँ, इतना चलता है, ठीक है। मतलब कि उसका प्रीवियस रिलेशनशिप स्टेटस क्या था ये जानने की कोशिश मत करना, ठीक है। मैंने बहुत सारे लड़कों का देखा है, मतलब कुछ लड़कों का घटिया सोच होता है, मतलब कि उनको जानना है कि उसका उसकी girlfriend का पहले कोई बॉयफ्रेंड था कि नहीं। अरे जान कर क्या करोगे भाई, अभी चल रहा है ना, सही चल रहा है ना, वो प्यार तो कर ही रही है, उसका पास्ट क्या था कैसा था तुमको क्या लेना देना। ये जो पिछवाड़े में खुजली मची रहती है, इसके वजह से breakup करवाते हो तुम लोग, समझ रहे हो। मतलब सब कुछ सही चल रहा है, फिर भी उनको पूछना है कि तुम्हें बॉयफ्रेंड था कि नहीं। इनडायरेक्टली उनको ये जानना है कि उनकी girlfriend वर्जिन है या नहीं, क्या पहले किसी के साथ सो चुकी है, क्या पहले किसी के साथ सेक्स कर चुकी है, ये जानना होता है इनडायरेक्टली। मैं जानता हूँ मेरे कई दोस्त हैं, कुछ की घटिया सोच भी है, मुझे पता है, मेरे से पूछते रहते हैं कि यार कैसे पता लगाया जाए, ठीक है, कैसे, मैं बोला और कोई काम नहीं है, मैं डिटेक्टिव हूँ क्या, ठीक है। तो कुछ लोगों की है घटिया सोच होती है, यार इनसिक्योर फील मत करवाओ अपनी girlfriend को, छोड़ के चली जाएगी। दूसरा पॉइंट, अपनी girlfriend के फैमिली का कभी भी मजाक मत उड़ाना, ठीक है। अब फैमिली मेम्बर्स में कौन-कौन हो सकते हैं, मम्मी पापा, ठीक है, भाई बहन या और भी कुछ। तो देखो यार, अब जैसे कि तुम्हारी girlfriend की दीदी है, ठीक है, या छोटा भाई है, तो इन लोग का मजाक उड़ाओगे चल जाएगा। जैसे नहीं होता है कभी कभी तुम जैसे girlfriend को कॉल कर, करते हो तो उसकी दीदी या छोटा भाई उठा देता है, तो फिर बाद में अपनी girlfriend को बोलते हो यार कैसी है दीदी यार, चुतिया टाइप की है, कैसा तेरा छोटा भाई है गांडू टाइप का, ये सबको समझाओ यार, कॉल उठा देता है, तो इतना चलता है, ये तुम्हारी girlfriend टॉलरेट कर लेगी, ठीक है। लेकिन अगर तुम अपने girlfriend के मम्मी पापा के बारे में कुछ बोल दिए, भाई टॉलरेट नहीं करेगी भाई, ठीक है। तुम यार एक दो साल हुए ना उसके लाइफ में आए हुए तुम्हारा, लेकिन वो तो बचपन से रह रही है अपने मम्मी पापा के साथ। इवन कोई भी हो, मैं भी क्यों ना हो, मतलब लड़का हो या लड़की हो, अपने माँ बाप से बढ़कर किसी से प्यार नहीं करेगा, ठीक है। तो सबका मजाक उड़ाओ उसके फैमिली मेम्बर में चल जाता है, ठीक है, लेकिन उसके उसके पेरेंट्स के बारे में मत बोलना कुछ, ये नहीं कि यार तेरा बाप साला बहनचोद टकला है मादा चोद, ठीक है, या तेरी माँ यार उसको समझाओ यार पूरा ये खरूश टाइप की है, ठीक है, बहुत बोलती है तेरी माँ, इस टाइप का मैंने देखा है। मतलब कि बहुत सारे मेरे फ्रेंड मतलब ये झेल चुके हैं। देखो तुम्हारी girlfriend एक दो बार सह लेगी, ठीक है, लेकिन तुम जहाँ तीन चार बार अगर यही चीज़ रिपीट किए भाई छोड़ कर चली जाएगी, छोड़ कर क्या जाएगी, पिछवाड़े में लात मारेगी, ठीक है। तो ये मजाक मत करना मम्मी पापा के साथ उसके। थर्ड पॉइंट थर्ड पॉइंट ये है कि अपनी girlfriend का कैरियर या हॉबीज़ का मजाक मत उड़ाना। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि तुम्हारी girlfriend बचपन से डांस सीख रही है, ठीक है, और वो डांसर बनना चाहती है, और तुम मतलब कि एक दो साल आए हो उसके मतलब उसके लाइफ में, और अभी अचानक उसको बोल रहे हो क्या डांस करेगी यार, दुनिया में इतने डांसर हैं, सब क्या रेमो डिसूजा बन जाएंगे। तो इस टाइप का जो टोंट मारोगे ना, तुम्हारे लिए नॉर्मल होगा, लेकिन वो दिल पे ले लेगी। यही चीज़ सिंगिंग में चिढ़ा दो, ए दुनिया में इतने सिंगर बन रहे, सब क्या इंडियन आइडल बन जाएंगे क्या, इंडियन आइडल जीत जीत के बैठे हुए घर में, तुम क्या बन जाओगी। तो इस टाइप का जो है ना मतलब डिमोटिवेट वाला जो चीज़ बोलोगे, तुम्हारे लिए मजाक होगा, तुम्हारे लिए नॉर्मल होगा, लेकिन वो दिल पे ले लेगी। क्योंकि तुम्हारा कितना मैक्स टू मैक्स पाँच साल चलो रिलेशनशिप में आए हुए उसके साथ, लेकिन वो बचपन से कर रही है ना, वो परस्यू तो वो चीज़ बचपन से कर रही है, ठीक है। इवन कोई भी रहे यार, उसे कैरियर पे पॉइंट आउट करोगे ना, दिल पे ले लेगा, ठीक है। अब जैसे कोई अच्छा लिखती है, शायरी लिखने का किसी का शौक है, ठीक है, अब तुम उसको बोलो गुलजार बनने का ज़्यादा ही है क्या, या कोई कविता लिखती है। अब इसी तरह कोई डॉक्टर बनना चाहती है, अब तुम उसको टोंट मारोगे बढ़िया है डॉक्टर बनने वाली, एक से एक डॉक्टर तो क्लिनिक नहीं चला पाते हैं, तुम भी क्या कर लोगी, ठीक है। तो भाई तुम ना अप्रिसिएट या सपोर्ट नहीं कर पाओ ना, नहीं कर सकते हो ना, तो फिर इस तरह डिमोटिवेट भी मत करना किसी को, छोड़ कर चली जाएगी भाई, सबको अपना कैरियर प्यारा है, ठीक है। तो ये थे तीन पॉइंट्स, और भी पॉइंट्स हैं, मैं और भी वीडियोस बना के उसको कवर करूँगा। इस वीडियो में यही तीन पॉइंट। आप इस चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।